हाय फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल Technical MK Dear में स्वागत है। दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं scholarship के बारे में। तो फ्रेंड, scholarship में जो ग्यारहवीं के बच्चे जो बारहवीं कक्षा में गए हैं, तो अगर वो रिन्यूअल करने जाते हैं, मतलब जो scholarship का फॉर्म है, अगर मान लीजिए ग्यारहवीं में जब वो लोग अपना नया रजिस्ट्रेशन कर दिए हैं, इस समय जब बारहवीं में गए हैं तो वहाँ पर उन लोगों को रिन्यूअल करने का ऑप्शन मिल रहा है, मतलब रिन्यूअल आप कर लीजिए कि अगर मान लीजिए आपको scholarship का नया सिरे से आवेदन नहीं करना पड़ेगा, सीधे आप यहाँ से रिन्यूअल कर लीजिए। देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है कि नवीनीकरण के सभी छात्र या छात्रा छात्रवृत्ति हेतु ऑनलाइन आवेदन बिना रजिस्ट्रेशन के सीधे भरें। मतलब अगर आप ग्यारहवीं से बारहवीं में आए हैं तो सीधे आप बिना रजिस्ट्रेशन के ही सीधे आप रिन्यूअल कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप जाइए रजिस्ट्रेशन कीजिए नया, ऐसा नहीं है, आप सीधा यहाँ पे रिन्यूअल कर सकते हैं। तो फ्रेंड, रिन्यूअल करने में अब कुछ नया सिस्टम आ चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं रिन्यूअल करने का छात्रवृत्ति एवं शुल्क प्रतिपूर्ति ऑनलाइन प्रणाली, और यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन, उसके बाद Aadhaar authentication, form submission, verification. तो यहाँ पर फ्रेंड जब आप अपना जो रजिस्ट्रेशन नंबर है और पासवर्ड डाल के जब आप इसको लॉगिन करेंगे तो लॉगिन करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं सात स्टेप आएगा। तो सात स्टेप में फर्स्ट स्टेप में ही आपको भरना है और फर्स्ट स्टेप के बाद वहाँ पर सीधे यहाँ पर छठवें स्टेप पे पहुंच जा रहा है, मतलब यहाँ पे सीधे छठवें स्टेप पे चला जा रहा है और सातवें स्टेप में आपको वहाँ पे हार्ड कॉपी मिल जाएगी। तो फ्रेंड यहाँ पर बीच में कोई भी करेक्शन करने का ऑप्शन नहीं दे रहा है। तो फ्रेंड बहुत सारे लोगों के जो पिछली बार रजिस्ट्रेशन हुआ था, तो जैसे मान लीजिए इस समय उनका आय जो है, आय प्रमाण पत्र है वो एक्सपायर हो चुका है, मतलब उनके आय प्रमाण पत्र का तीन साल हो चुका है। तो इस रिन्यूअल वाले सिस्टम में जो रिन्यूअल हो रहा है उसमें मान लीजिए जो बच्चा है वो नया अपना आय प्रमाण पत्र बनवा लिया है, तो उस आय प्रमाण पत्र को इसमें कैसे update करें, कैसे मतलब इसको वेरीफाई करें, मतलब जो नया वो आय बनवाया है उसको कैसे इसमें update करना है, इसमें ये सिस्टम नहीं दिया है। तो फ्रेंड करेक्शन करने के लिए यहाँ पे कुछ भी प्रोसेस नहीं दिया गया है कि आप पुराने आय प्रमाण पत्र को हटा करके और नया आय प्रमाण पत्र लगा दीजिए। बहुत सारे लोगों के कमेंट आ रहे हैं कि जैसे मान लीजिए हमारा आय प्रमाण पत्र एक्सपायर हो गया है तो हम नया आय प्रमाण पत्र कैसे लगाएं। तो यहाँ पर फ्रेंड मैं आपको साफ साफ बता दूं कि यहाँ पर रिन्यूअल वाले सिस्टम में यहाँ पे जो रिन्यूअल हो रहा है ग्यारहवीं से बारहवीं में, तो वहाँ पर कोई भी आय प्रमाण पत्र या जाति प्रमाण पत्र या कोई सा भी करेक्शन करने के लिए यहाँ पर नहीं दे रहा है। तो फ्रेंड अगर आपका आय प्रमाण पत्र एक्सपायर हो गया, मतलब तीन साल हो चुके हैं, तो आपको नए सिरे से ऑनलाइन आवेदन करना पड़ेगा, मतलब नया रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा और उसके बाद वहाँ पे आवेदन करना पड़ेगा। तो फ्रेंड जो आय प्रमाण पत्र एक्सपायर हो चुका है उसका आप रिन्यूअल मत करिए, क्योंकि उनका scholarship आने में प्रॉब्लम हो सकता है, मतलब scholarship हो सकता है कि नो आए, क्योंकि उनका आय जो प्रमाण पत्र है वो एक्सपायर हो चुका है। तो नया आय प्रमाण पत्र लेकर के और आप अपना नए सिरे से जिस तरह से ऑनलाइन आवेदन होता है उसी तरह से सीधा सीधा करिए।